hello फ्रेंड्स, ठंडियों में गर्मा गर्म अगर ये खाने को मिल जाए तो सभी तरीके के हलवे और खीर भूल जाएँगे। मेरे परिवार में जब भी किसी को मीठा खाने का मन होता है तो इसे ही खाते हैं, क्योंकि इससे एक तो सेहत तंदुरुस्त रहती है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान कि सिर्फ आधे घंटे में ही पूरी रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। और अगर आपने पहले से तैयारी करी हो तो बस 15 से 20 मिनट में ही ये बन जाता है। तो फिर बिना देरी चलिए करते हैं फटाफट से इस healthy sweet recipe को बनाने की तैयारी। तो यहाँ पर हमने गैस पर प्रेशर कुकर को चढ़ा रखा है। आप चाहें तो ये रेसिपी कढ़ाई या पैन किसी में भी बना सकते हैं। अब कुकर में हम डालेंगे एक चम्मच देसी घी और अब इस घी में हमें डालना है कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद अनुसार ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ सबसे पहले डाला है एक से दो चम्मच मखाने। तो घी में यहाँ ड्राई फ्रूट्स को हम भून लेंगे। मखानों के साथ ही डाला है मैंने छः से सात कटे हुए बादाम और काजू को, और साथ ही हमने डाला है कटा हुआ ड्राई कोकोनट, जिसे खोपरा भी कहा जाता है। अब इसे हम लो फ्लेम पर भून लेंगे। ड्राई फ्रूट को लो फ्लेम पर भुनने से एक तो ये क्रंची हो जाते हैं और इनका टेस्ट भी काफ़ी बढ़ जाता है। तो यहाँ ड्राई फ्रूट का हल्का सा कलर चेंज होने लगा है। तो अब ड्राई फ्रूट को हम एक प्लेट पर निकाल लेंगे। और अब हमें क्या करना है कि सेम कुकर में ही हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच देसी घी। और अब इस गरम घी में हमें डालना है एक कप दलिया, जिसे इंग्लिश में broken wheat कहते हैं। इसे अलग-अलग जगह कई नामों से जाना जाता है। अब इसे हमें देसी घी में लो फ्लेम पर भून लेना है। तो दलिया बेसिकली गेहूं के मोटे पार्टिकल्स होते हैं जो सूजी से थोड़े मोटे होते हैं। दलिया में प्रोटीन और आयरन भरपूर मात्रा में होता है, जो आपके वजन को नेचुरली कंट्रोल करता है। तो यहाँ दलिया को हमने एक से दो मिनट लगातार चलाते हुए भून लिया है। तो आप देखेंगे कि गेहूं के ये दाने जैसे कि पॉपकॉर्न के जैसे हल्के से फूल चुके हैं। और अब इस दलिया को हमें इसका अच्छा सा कलर आने तक भून लेना है। तो यहाँ पर मैंने दलिया को तुरंत ही भुना है। आप चाहें तो दलिया को पहले से भी भूनकर रख सकते हैं। तो ये रेसिपी आपकी फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है। दलिया के भुनने पर बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो ये देखिए, यहाँ पर दलिया हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से भुन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे दो कप पानी। तो मेज़रमेंट का आप ध्यान रखेंगे, जिस कप से आप दलिया लेंगे उसी कप से दो कप पानी डाल लीजिए और अब इसे हम मिला लेंगे। अब यहाँ पर कुकर के ढक्कन को लगाकर इसमें दो विसल्स लगवा लेंगे। तो जब तक हमारा दलिया पक रहा है, इधर गैस पर हमने एक पतीली को चढ़ा दिया है। अब इसमें हमें डालना है एक कप गुड़।
तो यहाँ मैंने दो तरीके के गुड़ लिए हैं। तो जितना हमने दलिया लिया है उतना ही इसमें हम गुड़ डालेंगे, क्योंकि दलिया में बिल्कुल भी मिठास नहीं होता है। तो मीठे के लिए यहाँ पर मैंने गुड़ लिया है, आप चाहें तो इसकी जगह चीनी को भी डाल सकते हैं। साथ ही इसमें हम डालेंगे एक कप पानी और अब इस पानी में गुड़ घुलने तक हमें उबाल लेना है। तो यहाँ हमें किसी भी तरीके की चाशनी नहीं बनानी है, बस हमें इतना पकाना है कि गुड़ अच्छी तरीके से इस पानी में घुल जाए। तो यहाँ हमारे गुड़ का पानी भी रेडी है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और अब हम हमारे दलिया को भी देख लेते हैं, जिसमें दो विसल आने पर गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया था। अब प्रेशर के निकल जाने पर हम दलिया को चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ दलिया एकदम खिला खिला सा हो रखा है। तो ये देखिए, दलिए में पानी बिल्कुल भी नहीं है और दलिया भी हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुका है। तो अब दलिया में हमें मीठा ऐड करना है। दलिया पकाने का सही तरीका यही होता है कि पहले हम दलिया को अच्छे से कुक कर लें, क्योंकि अगर इसे पकते समय ही इसमें हम मीठा डाल देंगे तो जो गेहूँ के ये दाने मतलब दलिया होता है वो अच्छी तरीके से गलता नहीं है। तो जो हमने अब गुड़ का पानी बना रखा है उसे हम इस दलिया में छानते हुए ऐड कर देंगे और अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे। तो ये देखिए, गुड़ के पानी को छानने से सारी ही गंदगी निकल जाती है। तो इसे एक बार मिक्स देने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक से दो बड़े चम्मच खसखस, जिसे इंग्लिश में पॉपी सीड भी कहते हैं। तो ये देखने में एकदम दाने की तरह और खाने में टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। साथ ही हमने जो घी में ड्राई फ्रूट भून के रखे हैं उन्हें डाल देंगे, जिससे ये दलिया के साथ एक बार और भुन जाएंगे और इनमें भी गुड़ की मिठास आ जाएगी। तो ये देखिए, एक से दो मिनट में ही आप देखेंगे कि दलिया हमारा सारा ही गुड़ का पानी को बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये देखिए, दलिया ने सारा ही पानी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। कुछ लोग दलिया को थोड़ा सा लिक्विड ही पसंद करते हैं, तो आप क्या करें कि आधी कप पानी को और इसमें डाल सकते हैं, पर यहाँ पर मैं दलिए को एकदम खिला खिला सा ही पसंद करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारे ही गुड़ के पानी को अच्छी तरीके से सुखा लिया है। अब इसमें हम फ्लेवर के लिए डालेंगे इलायची पाउडर और इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो ये गुड़ वाला जो मीठा दलिया होता है, पुराने टाइम से ही ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है, क्योंकि इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू काफ़ी हाई होती है। साथ ही ये digestion में भी बहुत ही आसान होता है।
newly mother, बच्चों के लिए और बड़े बुज़ुर्गों को भी आप इसे आसानी से दे सकते हैं। ये सभी को बहुत ही फ़ायदा देता है। तो कभी भी मीठा खाने का मन हो तो आप इसे ही बनाकर खाएं, क्योंकि गर्मा-गर्म ये गुड़ वाला दलिया टेस्टी होने के साथ-साथ हेल्थ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो ये ठंडियों की स्पेशल healthy recipe अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को कर दीजिए एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर। Thank you.